हेलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम इस सेनाइजर हेड़फोन का अन्बॉक्सिंग और रिव्यू करने वाले हैं ये सेनाइजर कमपनी का CX180 मॉडल है इसको हमने एमेजॉन से करीबन 7500 रुपय में खरीदा है अगर आप इस प्रोड़क को खरीदना चाते हो तो इस प्रोड़क का बेस्बाय लिंग हम आपके साथ डिस्क्रिप्शन में शेयर कर रहे हैं उस लिंक पे जाके आप ये प्रोड़क खरीद सकते हो दोस्तो इस हेड़फोन के वीडियो को आप एंटक जरूर देखना क्योंकि इस हेड़फोन के बारे में सारे टेकनिकल स्पेसिफिकेशन्स और सारे डिटेल्स हम इस वीडियो में आपको देने वाले हैं सिनाइसर CX180 Street 2 इन एर हेडफोन ब्लाइक तो दोस्तो ये हेड़फोन हमने Amazon से पर्चेस किया हुआ है इस हेड़फोन का पैकेजिंग हम देखते है इस हेड़फोन का पैकेजिंग बहुती सुन्दर तरीके से किया हुआ है जहाँ पर ट्रांस्पोरेंट हमें हेड़फोन अंदर से दिखता है और इस packaging के उपर इस headphone के सारे technical specifications और details यहाँ पर लिखे हुए है जिसे आप इस वीडियो को pause करके आप आराम से पढ़ सकते हो packaging के उपर importer का name, address, इस headphone का model number, price ऐसे सारे technical specifications इस packaging के उपर लिखे हुए है तो दोस्तों ज़्यादा time न लेते हुए इस packaging को आपके लिए open करके इस packaging के अंदर headphone के साथ हमें company ने क्या कुछ दिया है वो सारा हम आपको दिखा देते है packaging को open करते वक्त आप ध्यान दे इसके चारो corner से आप इस packaging को open करें ताकि बीच में जो हमारा headphone या फिर उसकी wire है वो damage ना हो packaging को open करने के बाद हमें हमारा CX180 earphones और उसके साथ दो adapters मिल जाते है यहाँ पर हमें तीन adapters मिल जाते है एक small, medium और तीसरा large small adapter और अल्रेडी headphone के साथ लगा हुआ है medium और large adapter यहाँ पर plastic packing में हमें दिख रहे तो दोस्तों जल्दी से हम इस headphone को इस plastic के अंदर से बाहर निकाल कर इस headphone की quality कैसी है वो आपको दिखा देते है इस headphone को बाहर निकालने के बाद और इस headphone को हाथ में लेने के बाद इस headphone की manufacturing quality इसका material और इसके looks हमें काफी अच्छे लगे इस headphone का brand Cynizer है इसका model number CX180 Strict 2 है इस headphone का item weight जो है वो 4.54 grams है इस headphone के dimensions जो है वो 10 cm by 5 cm by 10 cm ऐसे है यह headphone MP3, iPod, iPhone, 3D players और portable gaming systems के लिए compatible है यह headphone काफी lightweight है इस headphone में आपको microphone नहीं मिलता यानि कि इस headphone से आप सिर्फ गाने ही सुन सकते हो अगर आप with microphone वाला इस company का दूसरा model खरीदना चाते हो तो वो model आपको online मिल जाएगा उसके लिए आप Amazon पे जाके Cynizer Company के other models चेक कर सकते हो इस headphone को आपको आपके mobile के साथ connect करने के लिए यहाँ पर हमें wired 3.5 mm single pin मिल जाता है single 3.5 mm pin के साथ आप इस headphone को आपके mobile के साथ connect कर सकते हो इस pin का quality भी हमें काफी अच्छा लगा जो की normal headphones की तरह सीधा नहीं है जो की 90 degrees में rotated है जिसकी मदद से आप आपके mobile को इस pin को बहुती आसानी से लगा सकते हो इस pin के पीछे के साइड में Cynizer का branding company ने किया हुआ है इस headphone के जो cable का length है वो 1.2 meter है जो की इस headphone की बहुती अच्छी बात है तो दोस्तो जल्दी से हम इस headphone का wire open करके आपको दिखा देते है कि इसका length हमें कितना बड़ा मिल जाता है ये headphone हमें company की तरब से 2 year manufacturer warranty के साथ मिल जाता है यानि कि 2 साल तक इसका warranty आपको मिल जाएगा जो की इस headphone की काफी अच्छी warranty हमें company की तरब से मिल जाती है इस headphone का cable बहुती soft rubber material से बनाया हुआ है इस headphone का color हलाकि black है लेकिन कही कही जगा पर यहाँ पर gray combination भी यूज़ किया है जो इस headphone को काफी अच्छा look दे देता है इस headphone के साथ हमें दो और ear adapter set मिल जाते हैं जो की medium और large size में है जिसके rubber का material और manufacturing quality बहुती अच्छा है इन adapters को आप आपके कान के size के हिसाब से इनको बिठा के इस से काने सुन सकते हूँ जैसे की ये in-air headphones है यानि कि ये ear plugs आपके कान के अंदर fit बेट जाते हैं हर किसी के कान सेम नहीं होते हैं कोई कम ज़्यादा या छोटे बड़े होते हैं उस इसाब से ये adapters आप यूज़ करके वहाँ पर आप आपके headphone में fit करके आप ये headphones बहुती comfortably यूज़ कर सकते हो इस headphones का frequency response 28Z से लेके 20,000Hz तक है और sound pressure level 110 decibel है तो दोस्तो इस headphone के सारे technical specifications और सारे details हमने आपको इस वीडियो में समझाये हुए है फिर भी इस headphone के बारे में आपको कोई questions या फिर कोई queries है तो आप हमें comment करके पूछ सकते हो हम उन सारे questions के answer देने की कोशिश जरूर करेंगे तो दोस्तो ये Sinizer का headphone हमने Amazon से purchase किया हुआ है Amazon का जो link है वो आपके साथ हम description में share कर रहे है उस link पे जाके आप ये headphone खरीदना चाते हो तो खरीद सकते हो जातर time न लेते हुए इस mobile के headphone के pin को हम हमारे mobile के साथ connect करते है और हमारे mobile phone के अंदर एक गाना चला के हम देखते है कि इसका sound quality हमें कैसे लगता है वैसे ये headphone हम पिछले 15 दिन से यूज़ कर रहे है इसका sound quality हमें बहुत ही अच्छा लगा तो दोस्तो इस headphone का वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इस headphone की वीडियो को लाइक करो अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेर करो और हमारा चैनल भी सब्सक्राइब करो और साथी साथ सब्सक्राइब बटन के साइड में एक बेल आइकॉन का बटन है उसे भी प्रेस करो ताकि आगे आने वाले हमारे नई वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुच जाएंगे और ये सीनाइजर का CX180 हेड़फोन आप खरीदना चाहते हो तो इस हेड़फोन का बेस बाइ लिंक हम आपके लिए डिस्क्रिप्शन में शेयर कर रहें उस लिंक पे जाके आप ये हेड़फोन खरीद सकते हुआ तो दोस्तो आज की इस वीडियो में इतना ही फिर मिलेंगे ऐसे ही किसी नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाइ बाइ टेक केर